नमस्कार आपका स्वागत है प्रेणा समाचवार में मैं हुपल लवी केंद्रिय संस्कृत विश्विद्याले बिल राज्य सभा में पेश राज्य सभा में सोमवार को केंद्रिय संस्कृत विश्विद्याले विधेयक 2019 पेश किया गया केंद्रिय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोक रियाल निशंक ने विध्ययक पेश किया यह विध्ययक लोग सभा में पहले ही पास हो चुका है बता दें कि यह देश के तीन संस्कृत संस्थानों को केंद्रिय विश्विध्याले बनाने से जुड़ा विधेयक है इस विधेयक की तहट नई दिल्ली स्थित राश्ट्रिय संस्कृत संस्थान लाल बहादूर शास्त्री विध्यापीट और तिरुपती स्थित राश्ट्रिय संस्कृत विध्यापीट को केंद्रिय विश्विध्याले का दर्जा देने का प्रस्ताव है राजी सभा में बिलपेश करते हुए केंद्री मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोक्रियाल निशंक ने कहा कि संस्कृत दुनिया की प्राचीन दितम भाशा है और भारत की संस्कृती की परिचायक है इस भाशा के अंदर ज्यान विज्यान का विपुल भंडार और अनुसंधान शिपा हुआ है आज़्या में 25 मार्च से नयस्थान पर होंगे रामलला के दर्शन आगामी 25 मार्श यानी चैत्र नवराथ के पहले दिन से आयोध्या सित नयस्थान पर रामलला के दर्शन होंगे इसके लिए रामलला को अस्थाई मंदिर में शिफ्ट किया गया है वहीं अब एक किलोमीटर के बजाए आधा किलोमीटर पैदल चलना पड़ेगा और श्रधालू 26 फीट की दूरी से रामलला के दर्शन कर सकेंगे विश्व हिंदू परिशत के उपाध्यक्ष और श्री रामजन्म भूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट के महासचेफ चंपत राय ने ये जानकारी दी वे दिल्ली में इंद्रागांधी राश्रे कला केंद्र में आयोध्या पर्व के अंतिम दिन बोल रहे थे श्री श्री रवीशंकर ने कहा कि देश में फैले निराशावादी वातावरण को योग ही कर सकता है ठीक आध्यात्मिक गुरू श्री श्री रवी शंकर ने कहा कि उत्राखंड योग की भूमी है जहां प्रतियक योगी अपना घर बना सकता है आज पूरे विशु में निराशावादी वातावरंड बन रहा है जिसे योग ही बहतर बना सकता है रिशीकेश में अंतराश्री योग महोटसफ में श्री श्री रवी शंकर ने कहा कि पूरे विशु में जो निराशावादी वातावरंड बन रहा है उसे बहतर बनाने में योग ही उपयोगी सिध्ध हो सकता है उन्होंने कहा कि योग हमें अंतरात्मा के दर्शन कराता है और हमें प्रकर्ती से जोडने का काम करता है जो व्यक्ति योग को अपने जीवन में धारन कर लेता है उसके चहरे पर कभी शिकन नहीं आती बड़ी बड़ी चुनोतियों को भी वह मुस्कुराते हुए पार कर जाता है संकट ग्रस्त जीवों के प्रती जागरुपता बढ़ाने और उनको विलुप्त होने से बचाने के लिए विश्व स्तर पर हर साल तीन मार्श को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया जाता है संयुप्त राश्व महसभा ने 20 दिसंबर 2013 को 68-70 में तीन मार्श को विश्व वन्यजीव दिवस खोशित किया था इस बार 2020 की थीम है प्रित्वी पर सभी जीवन को बनाये रखना लोगों को वन्यजीव अप्राधू के बारे में इसमरण करवाना तथा मानव के कारण प्रजातियों की संख्या कम होने के विरुद कारवाई करना विश्व वन्यजीव दिवस का उदेश्य है 1982 में स्थाफित भारतिय वन्यजीव संस्थान अंतिराश्ट्रिय ख्याती प्राप्त संस्था है यह संस्थान प्रशिक्षन पाठ्यक्रम अकादमिक कारेक्रम के अलावा वन्यजीव अनुसंधान करता है भारतीय वन्यजीव संस्थान भारत वर्षु में जैव विविधता संबन्धी मुद्धों पर उच्चस्तर के अनुसंधान करता है आज की समाचारों में इतना ही फिर लेकर आएंगे कुछ नए समाचार तब तक के लिए नमस्कार